हेलो एवरिवन, आज मैं बनाऊंगी गेहूं के आटे की पंजीरी, धाइसो ग्राम आटा है, सबसे पहले आटे को छान लेंगे 125 ग्राम देसी घी लिया है मैंने, घी को मिडियम फ्लेम पे हलका गरम करेंगे 25 ग्राम बबूल का गोन, घी का टेमपरेचर चेक करने के लिए, गोन का एक टुकड़ा डालेंगे घी के अंदर गोन फूल गया है, तैर के उपर आ गया है, लेकिन जला नहीं है, घी का टेमपरेचर ठीक है, सारा गोन इसमें डाल देंगे और फ्राइ करेंगे गोन फूल गया है, गैसली मॉफ कर देंगे, और इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे, इसे ज़्यादा प्राइए करना है, गोन जाएगा और कड़वा लगेगा खाने में, गोन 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 एक प्लेट में निकाल लिया है, लोटू मिडियम फ्लेम पे इसी घी में आटे को भूनेंगे, लगातार चलाते हुए, आटे को ब्राउन होने तक भूनेंगे, लगातार चलाते रहेंगे, गैस फ्लेम आप जरूर तनुरसार कम या जादा रख सकते हैं, आटे को मैंने दस मिनिट के लिए लोटू मिडियम फ्लेम पे भूना है, लगातार चलाते हुए, आटा भून गया है, अब इसमें डालेंगे, 100 ग्राम बदाम कटे हुए, 100 ग्राम काजू कटे हुए, 50 ग्राम मगज, इन सभी ड्राइफ रूट्स को भी आटे के साथ भून लेंगे थोड़े देर के लिए, लगातार चलाते रहेंगे, ड्राइफ रूट्स को मैंने दो मिनिट के लिए बून लिया है, आटे के साथ लगातार चलाते हुए, आटा भून गया है, ड्राइफ प्रिस्पी हो गया कर देंगे आटे को एक प्लेट में निकाल लेंगे पंजीरी के मिश्रण को ठंडा कर लेंगे रूम टेंपड़ेचर पे उसके बाद बूरा में लाएंगे ढोगे के सब्सक्राइब की हुँ फ्र्रीचर को कूठर में कूठ लेंगे बारिक बारिक पंजीरी का मिश्रण ठंडा हो गया है अब इसमें डालेंगे बूरा 300 ग्राम बूरा है बूरे को चालने के चलनी में बूरे को पंजीरी की मिश्रण में डाल देंगे इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच सौट पाउडर क्रेश किया हुआ गोन इन सभी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे हाथ से सभी चीजें अच्छे से मिक्स हो गई है एक प्लेट में निकाल लेंगे पंजीरी में आप ड्राइब फ्रूर्ट्स देसी घी में फ्राइग करके भी डाल सकते हैं मैंने आटे के साथ भूने हैं मीठे की मातरा आप स्वाद अनुसार कम्या जादा कर सकते हैं देसिक ही भी आप जरुत अनुसार कम्या जादा कर सकते हैं ड्राइफ रूट्स आप अपनी पसंद के डाल सकते हैं ड्राइफ रूट्स की मातरा आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं अगर आपको रेसिपी पसंद आई है वीडियो को लाइक कीजिए, शेर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए